बिसमिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकून, वेलकूम तो टेक्नोजीनियर आज इस टॉपिक हम समझेंगे वो है सिंगल लाइन डायग्राम इसको वन लाइन डायग्राम भी कहते हैं यह पावर की स्पेशलाइजेशन में या पावर में बहुत इंपॉर्टन डायग्राम है क्योंकि पावर सिस्टम बहुत बढ़ा होता है तो इसकी जो सिंप्लिफाइड वरियन है यानि कि पावर सिस्टम का बेसिक वरियन अकर हमने देखना हो, स्टडी करना हो तो वो सिंपल डैगराम से हम अंडर्सनेंड कर सकते है जितने भी सिस्टम जब डिजाइन होते हैं यानि कि पावर डिस्टिबिशेन, ट्रांसमिशन, ग्रिट स्टेशन, आपका जो है जनेरेशन स्टेशन यह सारे के सारे जो on paper single line diagram में डिजाइन होते हैं और फिर उसके बाद है सारा system जो हो implement होते हैं even बे तहशा software जिन में हम power system को analyze करते हैं study करते हैं उनका response देखते हैं वो भी सारा single line diagram से ही हम study करते हैं अगर आप देखो तो यह basic single line diagram है आप यहां पर देखो तो यहां पर इंडिकेट कर रहा है जनरेशन फिर आगे जाके वो बसे शो करवा रहा है transmission की और फिर एक और जनरेशन है और इस side पर load शो करवा रहा है तो यह basic single line diagram है अब जो आगर आप वैसे देखा रहे हैं तो यह हमारा पूरा complete power system आता है यहां से देखा तो यह power station है यह power station एक certain amount का voltage produce करते हैं यह voltage normally 4 wire system होता है यह यह के wire connection में यह आपको output देता है यह इसकी output को हम step up करते हैं क्यूंके transmission हमने long distance transmission करनी है तो हम step up कर देते हैं transformer से step up करते हैं और transformer के 2 advantage आप लेते हैं एक step up करने का और दूसरा हम wire को या star connection को delta connection में convert करते हैं star connection मतलब four wire system को हम three wire system में convert करते हैं ताके यह long distance transmission भी हो जाए और cost effective solution में जाए अब उसके बाद transmission के 2 इसे होते हैं एक primary transmission होती है और secondary transmission होती है जो primary transmission होती है वो specifically काफी लंबे distance के लिए हम primary transmission करते हैं जैसे ही आपकी transmission lines किसी शहर बगारा में गुजरती है तो फिर हम उस voltage को reduce कर लेते हैं और secondary transmission में ले जाते हैं और फिर उसके बाद जैसे ही किसी area में चली जाती है जिदर हमारा consumer है तो फिर हम distribution end पर चले जाते हैं तो distribution end अब यहां से primary transmission secondary transmission primary distribution यह तीनों three wire system होता है जबके फिर उसके बाद आपके बास आती है जब आपको पास load आ जाता है जब load के साथ attachment कर नहीं होती है तब हमें neutral चाहिए होता है तो हम जो delta connection है उस star connection में करवाट कर दाता है तो यह देखने में तो बड़ा easy system लगता है लेकिन जब हम designing की accordingly देखते हैं एक एक parameter को mention करना होता है तो फिर हमें यह बहुत ज़्यादा wires शो करवाना मुश्किल हो जाता है तो फिर हमेरे पास easy solution यह निकलता है कि हम single line diagram बना ले कुछ इस तरह की diagram बना ले जिसके थरू हम power system पूरे को define कर सकें यह single line diagram के कुछ symbols हैं जिनको हमें याद करना जरूरी है अगर हमने किसी भी single line diagram को study करना है आप देखो के जो rotatory objects हैं उनको हम circle की formation में represent करते हैं और circle normally जो है आप देखो जो generator गयाना है जो या motors गयाना है वो सारी-सारी circular formation में represent होती है इसी दाना जब bus आती है एक standard voltage पे हमारी transmission start होती है distribution start होती है तो उसे हम bus bar करते है normal way में जो bus bar है वो हम three lines या four lines से represent करते हैं जबके single line diagram में हम एक line से ही represent करते हैं bus का सही है इसी तरह अगर हमने transformer को represent करना है तो वो two winding transformer जो है वो कुछ इस तरह से represent होता है जबके three winding transformer इस तरह से represent होता है delta connection आप देखो simple delta बनावे delta connection star connection या y connection वो इस तरह से star connection या y connection with neutral जो है वो इस तरह से simple transmission line जो है आपको पास यह simple एक line से represent होती है आप देखो transmission line line से represent होती है और उस transmission line में एक मोटी बार थिक wire लगी विया बार लगी विया तो वो क्या बाने के बास्मनी अगर उसी wire के साथ एक arrow बनावे तो इसमों जो यह static load है तो पेस्टर को representation का यह symbol है इसी तरह potential transformer की representation यह होती है क्योंकि यह PT में आता है current transformer की representation यह होती है power system में जिदर भी हमने voltage को measure करना है तो हम power transformer यूज करते हैं और जिदर भी हमने current को measure करना है हम current transformer यूज करते हैं फिर हम हर बार lightning raster होता है कि अगर light पड़ती है यह जो हमारे पार बिजली पड़ती है तो यह short होजे और कहीं पर भी जो है यह हमारे system को damage ना करें तो वह lightning raster आ जाता है फिर हमारे पास fuse आ जाती है फिर एक switch को represent करना है तो यह आ गया circuit breaker को represent करना है यह आ गया यह इस side पर genset लगावा है जिसने generate किया फिर यह transformers लगे में यह देखो मैंने आगवा था primary transmission तो यह 11 kv जनसेट ने produce किया तो वह 132 kv या इस से उपर वाले जितने भी voltage नहीं वह सारे primary transmission में आते हैं और यह long distance transmission है फिर secondary transmission आती है secondary transmission में 132 से नीचे वाली side 33 kv तक यह सारी secondary transmission आते हैं फिर side 33 kv को हम जब 11 kv में convert करते हैं great station से तो यह primary distribution आ जाती है तो यह substations हैं substations के accordingly डिवाइड हो जाता है कि जिदर जिदर इसने transmit करना है उसके बाद हमारे पास secondary distribution आती है जो 11 kv को 400 volt में यानिके simple single phase या three phase हो जो system है जो हमारे गरों में आ रहा है वो उदर चला जाता है और end पर consumer हमारे पास available होता है जो consumer के पास हमारी power supply चली जाती है यह complete अगर आप देखो तो यह एक बड़ी diagram है जो complete power system की diagram बनती है यह देखो multiple gen sets है 123 और इससे भी जादा हो सकते हैं फिर ट्रांस्वार मार लगे हुए है जो उनको step down कर रहे हैं फिर इनकी आगे station buses लगी है जो आपस में इन दोनों तीनों power plants को connectivity दे रही है कुछ direct load पर लगे हैं कुछ transmission line में चला गया है तो यह एक transmission line है यह दूसरी transmission line है तो transmission line अगर आपने step up step down करना है तो वह हमार पास different किसम के values आ रहती हैं जिदर जिदर हमें ज़रुवत पड़ती हैं फिर substations आगे हैं उसके आगे transformers लगे हैं तो जिदर load आ गया है इसी दना हमार बास यह substation आगे इदर load आ गया या कोई genset और आगे जो generator को गया है तो यह complete अगर आप लिखो तो यह हमार पास single line diagram बनती है और normally हम electrical power system में जिससाना वाबडा हो गया या NTDC को गया हो गया है तो जब हम कोई भी नही transmission line बिचाते हैं या distribution network बिचाते हैं grid station बनाते हैं तो इसी तरह की हमार पास single line diagrams available होती है जिसमें यह तो circuit सिर्फ circuit breakers लगा वाता है नॉर्मल ही में release वगयरा fuse वगयरा सारे के सारी अपीर होना शुरू हो जाते हैं सही है तो आप यह देखो यह हमारे पास complete power plant था जो represent का रहा था यह complete power plant है जिसके अंदर एक एक system को identify किया जा रहा है यानि एक जैन सेट है फिर transformer लगावा है फिर poles लगे में फिर transformer लगे में फिर transformer लगे में फिर transformer लगे में फिर transformer लगे में एक point है consumer तक चला गया तो यह complete diagram है और इसी complete diagram को one line या single line diagram में वो कुछ इस तरह से represent करते हैं आप देखो यह बिल्कुल simplified version है जो easy to read, easy to understand है अगर आपको symbols पते हैं तो आप easily understand करके इसकी troubleshooting, इसकी designing में कोई fault है यह सारी चीज़ों को outwork कर सकते हैं तो यह बड़े अच्छा तरीका है पूरे power system को represent करने का और power system में किसी ने भी engineering को गयरा करनी है, electrical power में कोई भी बंदा engineering करता है तो यह सिंगल line diagram एक important tool होता है पूरे power system को represent करने का, thank you, जजाक अल्ला है, अपना ख्याल लग्याद कि अधा अधा फरमाया, और अधानी है, और अधानी है, खलके खुना में तक्सीम करने की तुद्दाओं